Viva questions on array declaration. Array declaration पे वाइवा और इंटरव्यू क्वेश्चन बन सकते हैं। तो केस फर्स्ट है हमारा int space square braces a comma b. अब इसमें बताना है कि एरे कौन सा है, वेरिएबल कौन सा है। तो इसमें जो ए है वो हमारा एरे होगा और बी वो भी हमारा एरे होगा। क्यों? क्योंकि अगर स्क्वायर ब्रेसेस के बाद आप a comma b comma c comma comma का जितनी भी वैल्यू लिखते जाएंगे वो सारे एरे ही होंगे अगर स्क्वायर ब्रेसेस आगे है तो। केस टू है हमारा int space a square braces comma b. इस केस में जो हमारा ए होगा वो एरे होगा और बी जो होगा वेरिएबल होगा। Then case three में हमारे पास है int square braces space a comma b. तो इस केस में क्या होगा? इस केस में ए एरे होगा और बी क्या होगा? बी भी एरे होगा। क्यों? क्योंकि इसमें फिर से स्क्वायर ब्रेसेस आगे आ रहे हैं। स्क्वायर ब्रेसेस आगे हैं और बाद में वैल्यूज़ को आप सेपरेट कोमा से लिखते जा रहे हैं तो सारे के सारे एरेज ही होंगे। लेकिन केस टू में बी हमारा वेरिएबल होगा क्योंकि स्क्वायर ब्रेसेस ए के बाद में। Like this video please subscribe to my channel.